नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Himindia education YouTube channel पे। दोस्तों, Himindia education एक बार फिर से आपके लिए जॉब अपडेट लेके आया है और इस बार हमारे जो जॉब अपडेट रहेंगे वो कैंटोनमेंट बोर्ड कसौली में जो स्थित है हिमाचल प्रदेश में, उससे रिलेटेड रहेंगे। तो इनके द्वारा कौन सी वैकेंसी किन कैंडिडेट के लिए निकाली गई है, कब तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कैसे इसके लिए आप अप्लाई करेंगे, इसकी कंप्लीट डिस्कशन हम लोग इस वीडियो में करेंगे। उससे पहले अगर किसी ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन ऑन रखें ताकि जितने भी हम लोग इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हिमाचल की या जॉब अपडेट्स आपके तक लेके आते हैं वो इन टाइम आपके पास पहुँच सके। तो स्टार्ट करते हैं अब इस नोटिफिकेशन के साथ। तो दोस्तों, cantonment board Kasauli district Solan में जो स्थित है, इनके द्वारा एक एम्प्लॉयमेंट नोटिस जारी किया गया और ये नोटिस जो है दो नवंबर को जारी किया गया था, जिसमें कि COMPUTER PROGRAMMER की एक वैकेंसी जो कि जनरल कैटेगरी की है रिलीज़ की गई है। इसके बाद SANITARY INSPECTOR की एक वैकेंसी जनरल कैटेगरी में रिलीज़ की गई है और JBT टीचर की भी एक वैकेंसी जो है, लेकिन ये रिजर्व कर दी गई है एससी कैटेगरी के लिए, इसको आउट किया गया है। तो टोटल तीन वैकेंसी जो है कसौली में निकाली गई है हिमाचल प्रदेश सोलन ज़िले में, जबकि जिसमें कि COMPUTER PROGRAMMER में पाँच हज़ार ग्रेड पे और SANITARY INSPECTOR में छत्तीस सौ ग्रेड पे और JBT टीचर के लिए तीन हज़ार ग्रेड पे इसमें निश्चित किया गया है। और क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो COMPUTER PROGRAMMER के लिए जिन भी कैंडिडेट के पास बीटेक डिग्री या कंप्यूटर इंजीनियरिंग में या इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में या फिर उनके पास एमबीए पास है तो वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इसमें जो एज क्राइटेरिया रखा गया है वो 21 से 30 वर्ष रखा गया है। 21 से 30 वर्ष के कैंडिडेट जिनके पास बीटेक कंप्यूटर, इलेक्ट्रिकल या फिर एमसीए पास है, तीनों में से कोई भी एक क्वालिफिकेशन है, वो COMPUTER PROGRAMMER के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी जो वैकेंसी है वो SANITARY INSPECTOR की वैकेंसी है, जिसमें कि टेंथ पास आपके पास होना ज़रूरी है और उसके साथ अगर आपके पास सैनिटरी डिप्लोमा है तो भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपके पास जो बीएससी केमिस्ट्री होनी मैंडेटरी है। उसके बाद जो नॉलेज रहेगी कंप्यूटर की वो डिज़ायरेबल रहेगी, वो आपके पास हो या ना हो तो भी चल पड़ेगा, लेकिन बीएससी केमिस्ट्री आपके पास होनी ज़रूरी है। तो बीएससी केमिस्ट्री वाले कैंडिडेट जो है SANITARY INSPECTOR की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी एक रहेगी, एज क्राइटेरिया जो है 21 से 30 वर्ष रहेगा। तीसरी जो वैकेंसी है वो JBT टीचर के लिए है, जो कि एससी कैटेगरी के लिए रहेगी। इसमें जो है आपके लिए जिनकी भी कैंडिडेट के पास डीएलएड पास आउट है या फिर वो जिनके पास JBT का डिप्लोमा है जूनियर बेसिक टीचर का और प्लस टू में फिफ्टी परसेंट मार्क्स है और JBT में भी फिफ्टी परसेंट मार्क्स है, वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और टेट की कंडीशन इसमें भी रखी गई है, टेट पास कैंडिडेट ही इस पोस्ट के लिए अप्लाई करें क्योंकि अन्यथा उसका जो कैंडिडेचर है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो ये तीन पोस्टों की वैकेंसी जो है सोलन में निकली है हिमाचल प्रदेश में। तो अब इसके अप्लाई करने का प्रोसेस आपको बता देते हैं।
एक simple A four size plain paper में आपको हिंदी और इंग्लिश में टाइप करना होगा। उसके साथ अपने सभी अटेस्टेड कॉपी के रेलेवेंट डॉक्यूमेंट लगाने होंगे। अगर जैसे कि आप JBT के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास मैट्रिक प्लस टू और JBT का सर्टिफिकेट लगेगा। और अगर आप सैनिटरी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो मैट्रिक प्लस टू और आपका बीएससी केमिस्ट्री या अदर आपके पास कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है उसको भी आप अटैच कर सकते हैं। PUTER PROGRAMMER के लिए आप टेंथ प्लस टू और बीटेक या एमसीए जो भी आपके पास है उसको आप अटैच करें। साथ में अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो वो भी लगा सकते हैं आप। अगर और आपके पास कोई हायर क्वालिफिकेशन है तो आप वो भी साथ में अटैच कर सकते हैं। तो एक में आपको अपना बायोडाटा बनाना होगा, साथ में सर्टिफिकेट लगाने होंगे और इसको आपको पोस्ट करना होगा cantonment board Kasauli district Solan Himachal Pradesh. Pin code भी इनके द्वारा दिया गया है। और छः दिसंबर से पहले पहले आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वहाँ पे पहुँच जाना चाहिए। और और एक कैंडिडेट जो होगा वो वन पोस्ट के लिए वन एप्लीकेशन फॉर्म ही अप्लाई कर सकता है। अगर आपने दो पोस्टों के लिए अप्लाई करना है तो आपको दो फॉर्म अलग से भेजने होंगे। और जो रिमोट एरिया में कैंडिडेट है वो 21 दिसंबर से पहले पहले इस फॉर्म को वहाँ पे फिल करवा के भेज सकते हैं। और PUTER PROGRAMMER की बात की जाए तो इनिशियली इनको टू इयर्स के लिए रखा जाएगा, बाद में इनको रेगुलर कर दिया जाएगा। और ऐसी SANITARY INSPECTOR की पोस्टें हैं। और अगर प्रोसेस की बात की जाए कि इनकी सिलेक्शन कैसे होगी तो PUTER PROGRAMMER हो या सैनिटरी हो या फिर JBT टीचर हो, इन सबका पहले रिटन टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा और उनके बाद उनकी मेडिकल फिटनेस चेक की जाएगी। उसके बाद ही इनको ज्वाइनिंग जो है कैंटोनमेंट बोर्ड सोलन के द्वारा प्रोवाइड करवाई जाएगी। पेपर का जो माध्यम होगा वो आपका इंग्लिश होगा। इंग्लिश मीडियम में आपका पेपर आएगा। 21 से तीस वर्ष, तीस वर्ष आपको हमने आयु सीमा बता ही दी है। और S C S T O B C के लिए as per rules of government of India आपको रिलैक्सेशन भी दी जाएगी। और एक परफॉर्मा में आपको बना के पूरा सर्टिफिकेट भेजना होगा। अपना टेंथ का सर्टिफिकेट ज़रूर साथ में अटैच करें क्योंकि उससे आपकी डेट ऑफ बर्थ जो है वो वेरीफाई होती है। और साथ में आपने फ़ोटोग्राफ को भी गजेटेड ऑफिसर से अटेस्टेड करके उसमें पेस्ट करें। और इसके लिए जो फ़ीस रखी गई है वो टू हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। टू हंड्रेड रुपीज़ का आपको ड्राफ्ट बनाना होगा जो कि chief executive officer cantonment board Kasauli के नाम पे बनेगा और उसको भी आपको साथ में एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करना होगा। तो याद रखिएगा लास्ट डेट वहाँ पे पहुँचने की छः दिसंबर रहेगी, पाँच बजे से पहले पहले पहुँचना चाहिए। और जो आप इन्वेल्प आप, आप पोस्ट करोगे उसके अंदर आपने दो ब्लैंक इन्वेल्प भी डालने हैं जो कि फाइव बटा इलेवन साइज़ के होने चाहिए और उसके साथ पच्चीस रुपये की स्टैंप लगी होनी चाहिए। उसमें अपनी टू फोटोग्राफ्स भी ज़रूर डालें और सेल्फ एड्रेस हो आपके उस इन्वेल्प पे आपका अपना एड्रेस लिखा हो, क्योंकि उसी में आपके जो एडमिट कार्ड है इनके द्वारा फिर भेजे जाएँगे। किसी भी प्रकार की डिले के लिए या ट्रांजैक्शन के लिए कैंटोनमेंट बोर्ड कसौली जो है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी खुद की होगी और एप्लीकेशन फॉर्म ड्यू डेट के बाद जो है एक्सेप्ट नहीं किए जाएँगे। तो ये एक जॉब अपडेट था जो कैंटोनमेंट बोर्ड कसौली के द्वारा सोलन ज़िले में निकाला गया है। इसके बाद दोस्तों जैसे ही कुछ और जॉब अपडेट मिलेंगे हम लोग आपको उससे भी अपडेट करवाते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching Himindia education.